जूद रहे हैं और पार्लमेंटरी बोर्ड का जो मुख्य विश्य आज था संसधिय बोर्ड का वो विश्य था कि उपराश्ट्रपती पद के लिए भारती जिनता पार्टी और NDA का कैंडिडेट का चैन प्रक्रिया तो इस चैन प्रक्रिया के लिए हम सब लोग बैठे थे आदरने प्रधाननंतर जी के उपस्तिती में सभी बातों की चर्चा हुई कई नाम हमारे पास आये जिन पर चर्चा हुई बड़ी व्रिहत चर्चा हुई सभी दृष्टी से चर्चा में समाज के दृष्टी से देश क आविश्यक्ता बाकी सारी चीजों को देख करके सभी नामों पर बड़ा गौर किया गया लेकिन सभी नामों पर गौर करने के बाद हम सब लोग और भारतिय जनता पार्टी की संसदिय बोर्ड इस निशकर्ष पर पहुंची है कि उपराष्ट्र पति पद के लिए भारतिय ज पुत्र श्री जगदीप धनकर जी को हम उपराष्ट्र पति पद के लिए अपना प्रत्याशी के रूप में घोशित करते हैं हम सब लोग जानते हैं कि जगदीप धनकर जी श्री जगदीप धनकर जी ये वेस्पेंगौल के अभी गवर्नर हैं और लगबग तीन साल तीन दशक तक वेड़िन एन्हों में उन्होंने काम किया है धनकर जी एक साधर्न परिवार से किसानपुत्र एगरेयं परिवार से किसान की भूमी से आते हुए अपने जीवन में सामाजीक और आर्थिक बाधाओं को पार करते हुए उन्होंने अपने जीवन में उच लक्ष को प्राप्त करने में और सामाजिक जीवन के रूप में देश की सेवा करने में कोई कसर नहीं छोड़ी है जैसा मैंने बताया कि वो एक किसान परिवार को बिलॉंग करते हैं और उनका लालन पालन जुन जुनु के एक डिस्ट्रिक्ट के गाओं में वहां हुआ और गाओं के स्कूल से पढ़ाई करते हुए उन्होंने सैनिक स्कूल चितार गड़ से अपनी शिक्षा ली बाद में व फर्स्ट जेनरेशन के प्रोफेशनल हैं यानि वकालत के रूप में वो फर्स्ट जेनरेशन में वकील बने और बहुत ही कम समय में उन्होंने अपने आपको राजस्थान हाई कोट में एक सक्षम वकील एक प्रसिद वकील के रूप में स्थापित किया और साथ ही साथ साथ Supreme Court में भी उन्होंने अपना नाम एक वकील के रूप में स्थापित किया So he is a first generation lawyer, a first generation professional और सारजनिक जीवन में आने से पहले वो एक प्रतिष्चित वकील के रूप में उन्होंने अपने आपको स्थापित किया वो सुप्रीम कोर्ट में वकील थे जब उन्होंने पहली वार लोकसभा 1989 में जुनजुनु से चुनाव लड़ा और वहां से वो विजय हासिल की और बाद में वो 1990 से लेकर के 1993 तक वो पारलिमेंटरी अफेर्स, मिनिस्टर अफ स्टेट फॉर पारलिमेंटरी अफेर्स के मंत्री रहे और बाद में वो राजिस्थान के किशंगर कंस्टिवेंसी अजमेर डिस्टिक्ट से विधान सभा के भी सदत से रहे और उनका एक लंबा administrative experience रहा है हम सब जानते हैं कि वो जुलाई महीने 2019 में उन्होंने राज़ेपाल का पद वेस्ट बेंगॉल में पश्चिम बंगाल के राज़ेपाल के पद को संभाला as governor of West Bengal और हम जानते हैं कि उनकी छवी people's governor, लोगों के governor, लोगों के दिल पर राज़ करने वाले ऐसे सक्षियत के रूप में राज़ेपाल के रूप में स्थापित हुए है और उन्होंने जिस तरीके से सारजनिक जीवन में सेवा की है और लंबे समय तक सेवा की है इन सारी बातों को ध्यान में रखते हुए भारतिय जनता पार्टी और NDA ने ये तैय किया कि किसान पुत्र साधारन परिवार से बढ़ते हुए first generation के professional fully equipped as an administrative with administrative capacity और जिनका सारजनिक जीवन में एक बहुत ही अच्छा योगदान रहा है ऐसे प्रत्याशी को भारतिय जनता पार्टी और NDA अपना उपराष्ट्रपती Vice President का प्रत्याशी घोशित करती है और आगे चल करके उनके nomination की तारीख भी तैय होगी और फिर चुनाओ के दिश्टी से त्यारी होगी मुझे यही आप सब को बताना था श्री जगदीब धनकड हमारे NDA के प्रत्याशी है बहुत बहुत धन्यवाद प्रत्याशी है प्रत्याशी है